Hey guys, welcome again to Silicon Hertz. So इस वीडियो में हम नेटकैट के थ्रू रिवर्स शेल को कैसे इस्तेमाल करते हैं एक बार देख लेंगे। सो, पहले वीडियो में हम Bind Shell को कैसे इस्तेमाल करेंगे हम उसको दिखाए थे एकदम प्रैक्टिकल के थ्रू, और इस वीडियो में हम रिवर्स शेल को दिखाएंगे। सो, एक पहले वीडियो में क्वेश्चन आई थी कि विंडोज़ में NCAT अगर इंस्टॉल नहीं है तो उसको कैसे हम इंस्टॉल कर सकते हैं। सो, यहाँ पर लिखा ही है कि NCAT is integrated with Nmap and is available in the standard Nmap download packages. तो इसका मतलब मैं बोल देता हूँ कि अगर आपने Nmap download करके उसको इंस्टॉल किया है तो उसके साथ NCAT भी ऑटोमेटिकली इंस्टॉल्ड हो गया है। सो, अगर आपको पता नहीं कि Nmap Windows में कैसे इंस्टॉल करें वो भी मैं दिखा चुका हूँ, जो कि मेरा Zenmap का जो इंस्टॉलेशन और यूजिंग गाइड है वहाँ पर आपको मिल जाएंगे, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इंस्टॉल करने के बाद आप NCAT version पे एक कमांड डालना और आपको यहाँ पर दिखाई देगा कि वर्जन 7.8 और ये उसका साइट भी और लिंक भी दे देगा Nmap। सो बेसिकली इसका मतलब है कि आपका NCAT installed हो गया और आप उसको यूज कर सकते हो। अब हम देखेंगे रिवर्स शेल, ठीक है। सो रिवर्स शेल में क्या होता है, अगर सोच लो रॉबर्ट का कंप्यूटर ख़राब हो गया तो लिली अगर उससे कनेक्ट होकर जाएगा तो ये नेटिंग डिवाइस उसको फिल्टर करेगा, मतलब कनेक्ट होने में होने नहीं देगा। सो रिवर्स शेल में यही काम आते हैं कि अब क्या होगा ये। सो लिली ने क्या करेगा, अब एक लिसनिंग पोर्ट पहले जैसा एक ओपन कर देगा, पर कुछ अपना खुद का सेल बाइंड नहीं करेगा, जस्ट लिसन करेगा, ठीक है। अब रॉबर्ट क्या करेगा, अपना खुद का सेल आउटगोइंग करके लिली के पास ले जाएगा और लिली को दे देगा, ठीक है। सो बेसिकली क्या हुआ, पहले जो Bind Shell में लिली ने अपना जो सेल है उसको बाइंड किया था अपनी पोर्ट पे, पर अब क्या हो रहा है, अब लिली ने जस्ट जस्ट लिसन कर रहा है और रॉबर्ट ने अपना खुद का सेल आउटगोइंग करके लिली के पास पहुंचा दिया। सो ये होता है रिवर्स शेल। और ये क्यों किया, क्योंकि नेटिंग डिवाइस आउटगोइंग को फिल्टर नहीं करेगा तो रॉबर्ट का कोई दिक्कत नहीं होगा, लिली का भी कोई दिक्कत नहीं होगा, रॉबर्ट जस्ट अपना सेल लिली के पास पहुंचा देगा। सो ये भी हम डेमोन्स्ट्रेट करेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, लिली को जस्ट अभी लिसन करना है, पर ये जो उसका सेल है उसको नहीं देना है, ठीक है। सो अभी जस्ट लिली लिसन करेंगे। सो लिली जस्ट 4444 में इस पोर्ट में लिसन कर रहे हैं, तो रॉबर्ट को आप इसको क्लियर कर लेते। सो रॉबर्ट जस्ट उसके साथ कनेक्ट होगा, अपना सेल को भी उसको देना है। सो रॉबर्ट क्या करेगा, एनसी से नेटकैट को बुलाएगा, फिर एन वी जिसका मीनिंग तो आप जान ही चुके होंगे। और क्या होगा, हमें लिली का आईपी देना है जहाँ पर हमें सेल पहुँचाना है। सो, कौन सी पोर्ट में पहुंचाना है, इस पोर्ट में, क्योंकि इस पोर्ट में ही लिसन हो रहा है, अभी लिली लिसन कर रहे हैं, तो रॉबर्ट इस पोर्ट को ही दिया। फिर क्या करना है, रॉबर्ट अपना सेल यहाँ पर लिली के पास पहुंचाएगा, तो अपना सेल तो देना पड़ेगा। इसे क्या होगा, एक फाइल ट्रांसफ़र होगा लिली के पास। सो लिनक्स का जो सेल रहती है वो बिन बस पर रहती है, ठीक है। सो ये बिन बस सेल है लिनक्स का, जैसे कि विंडोज़ में कमांड प्रॉम्प्ट सिस्टम 32 में था विंडोज़ के अंदर, ऐसे ही लिनक्स में इस सेल यहाँ पर रहती है। सो ये सेल खुद जाकर लिली के इस पोर्ट में जाएगा और लिली इसका एक्सेस मिल जाएगा लिली को। सो अब हम एंटर दबाएंगे और हम देख पा रहे हैं कि एंटर दबाने से आपको ये दोनों चीज़ एक्स्ट्रा आ जाएंगे, जो कि आपको पता चल गया कि ये कनेक्शन मिल गया इसका, जो कि लिसन कर रहे थे, और ये सेंड कर दिया गया है, जो कि आप ये इससे देख पा रहे हो ओपन से। सो अब हम लिनक्स की सेल का जो कमांड है उसको चेक करेंगे, जो कि एल एस है। एल एस से हम उसका डायरेक्टरी में क्या क्या फोल्डर से पता चल जाएगा हमें, जो कि लिनक्स कमांड आप जान ही चुके होंगे। और आईडी से एक बार देख लेते हैं हम कहाँ पर है, जो कि हम काली पे है, जो कि काली सिस्टम ये है, रॉबर्ट का सिस्टम है अभी। और ये भी आप देख पा रहे हो कि काली ग्रुप से वगैरह जो कुछ आप देख पा रहे हो जो यहाँ पर ही है, इसका इस कंप्यूटर का पर्स है। सो अभी हम देख लेते हैं कि कहाँ पर है हम। सो अभी हम यहाँ पर है, तो एक बार सी डी डबल डॉट करके जाते हैं। सो अब हम एल एस दबाए तो हमें सिर्फ काली मिलेगा, मतलब हमें होम डायरेक्टरी पर है अभी, ठीक है, जो कि ये है। अब इससे भी अगर सी डी दबा दिया एक, तो क्या होगा, एल एस करके देखते हैं, ओ sorry, C D space double dot. अब देखो एल एस से हम रूट डायरेक्ट पर डायरेक्टरी पर आ चुके हैं, जो कि एक स्टेप और भी बैक है, ठीक है, जो कि ये डायरेक्टरी है। सो बेसिकली हम यहाँ सब एग्जिट कर रहे हैं क्योंकि हमें पता चल गया है ये। सो, जब भी हम एग्जिट करेंगे आप देख सकते हो कि ये अपना सेल पे खुद पे चलाया और ये अपना सेल खुद से चलाया, ठीक है। सो जस्ट हमें जो बेसिक्स डिफरेंस है उसको समझना है, जो कि है हम रिवर्स सेल यूज़ क्यों कर रहे हैं।
क्योंकि जो मेन दिक्कत है वो यह हमारा नेटिंग डिवाइस है। आउटगोइंग जो कनेक्शन जाती है उसको रोक, उसको फिल्टर ये नहीं करती, ठीक है, जो इनकमिंग कनेक्शन है उसको रोकती है। तो इसलिए हमें ये यूज़ करना पड़ रहा है और रॉबर्ट की सेल को यहाँ पर लिली के पास भेजना पड़ रहा है। सो ये हम क्यों सीख रहे हैं? क्योंकि जब हम सर्वर को हैकिंग वगैरह करेंगे ना, तब सर्वर से हमें एक रिवर्स सेल की ज़रूरत होती है और Bind Shell की भी कभी-कभी काम में आती है। सो हम रिवर्स सेल और Bind Shell को ऐसी तरह अपने जब जैसे सिचुएशंस होंगे तभी हम उसको यूज़ करके हम उसका सेल को पा सकते हैं उस सर्वर का। अगर उस सर्वर का हमें सेल मिल गया तो मतलब हम कुछ भी कर सकते हैं उस सर्वर के अंदर। सो बेसिकली यही दो दोनों जो कॉन्सेप्ट है इसको आप एक बार अपनी खुद प्रैक्टिस से समझ जाना, क्योंकि दो तीन बार प्रैक्टिस करोगे तो आप ऐसे ही इस कॉन्सेप्ट को समझ जाओगे। क्योंकि इसका कुछ बेसिक्स डिफरेंस है, जो कॉन्सेप्चुअल जो डिफरेंस है वो आपको समझना है, फिर आप जैसी तरह सिचुएशंस आएंगे उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हो। सो, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो like,comment, सब्सक्राइब ज़रूर करना। और अगर आपका, अ, और अगर आपका कुछ फ्रेंड इससे इंटरेस्टेड है इस हैकिंग वगैरह से, तो उसको ज़रूर मेरा चैनल शेयर करना, मेरा वीडियो शेयर करना। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, see you later.